17. A square piece of tin side 18 centimeter is to be made into a box without top. मतलब एक बॉक्स बनाना है जिसमें टॉप नहीं होना, टॉप नहीं है मतलब, ठीक है। Uh, by cutting the square from each corner and folding up the flaps to form a box, what is the side of the square to be cut? ठीक है, मतलब जैसे हमारे पास शुरुआत में एक स्क्वायर है जैसे ही, ठीक है, इसके ईच कॉर्नर से आपको क्या करना है, एक स्क्वायर कट, मतलब ईच कॉर्नर से स्क्वायर कट करने जिससे ये फोल्ड होके एक बॉक्स बन जाए, जिससे ये फोल्ड होके, देखो पढ़ लो जरा, एक स्क्वायर पीस है जिसकी साइड है 18 सेंटीमीटर, सारी साइड 18 है, ठीक है, इधर भी 18 है, इधर भी 18 है, सब जगह 18 स्क्वायर है ना। अब बोला क्या गया इसके, और इस, देखो जो स्क्वायर पीस है 18 सेंटीमीटर का, मेड इनटू अ बॉक्स, इससे एक बॉक्स बनाना है विदाउट टॉप, टॉप नहीं हो, by cutting a square from each corner, मतलब स्क्वायर कट करना है ईच कॉर्नर से, जिससे ये कट हो जाए इधर वाला पार्ट और ये फोल्ड हो जाए ऐसे करके, ठीक है। मैं आपको इसको दिखा भी दूं, अगर मेरे पास कोई एक पेज, एक मिनट में देख लेता हूँ, मैं आपको कट करके दिखा देता हूँ इसे एक पेज से, जिससे आपको चीज़ समझ में आ जाए अच्छे से। एक मिनट, हाँ मेरे पास एक पेज है, मैं अभी इसको आपको थोड़ा, क्योंकि देखो थोड़ा विजुअल अगर हो जाएगा ना चीज़ें आपको ज़्यादा समझ में आएंगी, ठीक है। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं ये स्क्वायर पीस है, ठीक है, ये बना दूं स्क्वायर, चलो बना देता हूँ स्क्वायर। अब तो लग रहा है स्क्वायर पीस है, अब तो लग रहा है स्क्वायर पीस है। तो अगर मैंने देखो यहाँ से एक स्क्वायर कट करूँ, यहाँ से एक स्क्वायर पीस देखो मैंने यहाँ से कट कर दिया, देखना सेम कट कर रहा हूँ, देखो स्क्वायर पीस यहाँ से कट कर दिया, ठीक है, और एक स्क्वायर पीस यहाँ से कट कर दिया, चारों कॉर्नर से आप खुद से भी करके देख सकते हो। एक्यूरेसी पे मत जाना कि स्क्वायर से नहीं लग रहे, थोड़े से तिरछे मिर्चे लग रहे हैं, ठीक है, तो वो बात अलग है, थोड़ा तिरछा सा लग रहा होगा, लेकिन ये स्क्वायर पीस कट कर दिए। अब देखो देख सकते हो जैसे ये पूरा स्क्वायर था, ये पूरा स्क्वायर था, ये कॉर्नर से मैंने स्क्वायर पीस कट करे हैं, देखो कॉर्नर से। अब इन्हीं को फोल्ड करके देखो, जैसे मैं इसको फोल्ड करूंगा, जैसे यहां से फोल्ड करा, देखो ये फोल्ड कर दी, ओ ये फोल्ड करा, ऐसे ऐसे फोल्ड करिए, ऐसे ये वाला जो कट पीस है इसको फोल्ड करिए, इसको भी फोल्ड करिए, ऐसे ये फोल्ड कर दिया और ये फोल्ड हो गया, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो देखो एक मिठाई का डिब्बा टाइप बॉक्स बन गया, देखो ऊपर से ये ओपन है, ऊपर से क्या है, ओपन है। तो आपने जो, अब देखो इसी से समझने की कोशिश करो, जो स्क्वायर पीस जो पहले था इसके ईच कॉर्नर से स्क्वायर कट करा जा रहा है, और पूछा भी क्या गया है, what should be the side of the square to be cut, यानी कि जो स्क्वायर कट करा जा रहा है इसकी साइड क्या है। तो लेट कर लेते हैं, let let side of a square be x, let a side of a square be x. हमने मान लिया कि स्क्वायर की जो साइड है वो एक्स है, इधर हर जगह इसकी साइड जो है वो एक्स है, ठीक है, एक्स है।
फिर इसके बाद बोला है कि volume of the box is maximum possible, यानी कि ऐसा लेना है जिससे वॉल्यूम मैक्सिमम आए, ठीक है। अच्छा, अब यानी कि आपको इस क्यू जो बॉक्स बना है इसका आपको वॉल्यूम मैक्सिमम करना है। अच्छा, वॉल्यूम के लिए तो आपको पता होना चाहिए एल कितना है, फिर बी कितना और एच कितना है। तो आप बताओ, अगर ये पहले 18 था और जब आपने यहां पे कट कर दिया, देखो ध्यान से देखना, यहां से एक्स कट हो गया और यहां से एक्स कट हो गया और ये फोल्ड हो गया ऐसे, तो अब जो हमारा बॉक्स बना होगा उसकी लेंथ कितनी होगी? तो देखो 18 में से एक्स यहां से चला गया, एक्स यहां से चला गया, तो क्या वो 18 माइनस टू एक्स होगा? स्क्वायर बॉक्स की जो हमारा बॉक्स बना है बी कितना होगा? देखो ये भी तो 18 है, ये भी तो 18 है, तो यहां से भी एक्स है, यहां से भी एक्स है, तो क्या बी भी हमारा 18 माइनस टू एक्स होगा? एच कितना होगा? भाई देखो जब आप कोई बॉक्स बनाते हो तो या क्यूबाइड होगा या क्यूब होगा। अगर लेंथ हमें पता नहीं है तो हम क्यूबाइड मान लेते हैं अभी, ठीक है। एच कितना होगा? देखो समझना ध्यान से, ये स्क्वायर की साइड थी एक्स, इसी को तुमने फोल्ड करा, देखो फोल्ड ध्यान से देखो, ये फोल्ड हुआ तो हाइट कितनी आ रही है, एक्स ही तो आ रही है, तो हाइट यहां पे एक्स हो जाएगा। मिल गया एल बी एच। बताओ समझ में आया? अगर आपको ये मेहनत समझ में आई तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दो, ठीक है। कमेंट सेक्शन बताओ कि कैसा समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। तुरंत ही लिख दो कमेंट वीडियो पॉज करके, ठीक है। कमेंट से बड़ा अच्छा लगता है जब मैं आपकी फीडबैक पढ़ता हूँ ना वीडियो में, तो मैं हर वीडियो में बोलता भी हूँ कमेंट जरूर किया करो, क्योंकि देखो उससे क्या है पता चलता है कि एक्चुअल में मेरा जो मेहनत कर रहा हूँ वो आपके काम कितनी आ रही है, किस लेवल पे आ रही है, ठीक है। तो आप कमेंट करके बता दिया करो यार कि कैसा लगा लेक्चर आपको ये, ठीक है। इतनी मेहनत करके बताया जाता है लेक्चर आपके लिए, ठीक है। ओ ये क्या हुआ, अरे लो बात ही बातों में मेहनत बर्बाद होगी लग रहा है आपको, कैसे हो गई बर्बाद। <laughs> वो एक्चुअली इस पर मैंने क्लिक कर दिया ना, चलो कोई दिक्कत नहीं है, फिर से बना लूंगा। मेन था समझाने का, वो तो मैंने समझा ही दिया ना, फटाफट बन जाएगा, अब क्या दिक्कत। देखो स्क्वायर बॉक्स था, इसकी साइड 18 थी, इधर भी हमारा 18 था, ठीक है। और तब तक आप कमेंट कर लो, यहाँ से एक्स कट करा, यहाँ से एक्स कट करा, यहाँ से एक्स कट करा, और यहाँ से भी स्क्वायर कट करा, और लेट किया था मैंने, let side of square, let side of square be x, और हमारा एल कितना आया था 18 माइनस टू एक्स, एल हमारा आया 18 माइनस का टू एक्स, बी हमारा आया 18 माइनस का टू एक्स, और एच हमारा एक्स। तो हमें वॉल्यूम को मैक्सिमम करना है, तो वॉल्यूम हमारा होता है एल बी एच, तो वी हो गया 18 माइनस टू एक्स, 18 माइनस टू एक्स, और हाइट हमारे पास एक्स है। तो आपको अगर इसको वॉल्यूम को और सिंप्लीफाई कर लो तो वी हमारा आ जाएगा 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर इंटू एक्स, ठीक है, 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर इंटू एक्स। तो अगर आपको इसको, ठीक है, मैक्सिमम करना है, देखो किसी भी चीज को मैक्सिमम करना है उसमें एक वेरिएबल होना चाहिए, ऑलरेडी एक ही वेरिएबल है, तो इसका क्या करना चाहिए, डिफरेंशिएट। तो कर लेते हैं डिफरेंशिएट। तो d v by d x कितना आएगा, देखो ये u हो गया और ये v हो गया, तो 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर बाहर, डिफरेंशिएशन किसका होगा, x का, फिर आपका x बाहर और डिफरेंशिएशन किसका होगा, 18 माइनस टू एक्स के होल स्क्वायर का। तो यहाँ से देखो कितना आएगा, d v by d x equal to 18 minus two x का होल स्क्वायर। एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है, एक्स का डिफरेंशिएशन होता है 1 प्लस एक्स, ये समथिंग का स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, twice of 18 minus two x, 18 का जीरो और माइनस टू एक्स का माइनस का टू। अब मैंने एक चीज बोली थी यार कुछ कॉमन मिल रहा है तो ले लो, तो 18 माइनस टू एक्स से 18 माइनस टू एक्स से कॉमन लो, तो d v by d x equal to 18 minus two x ले लिया कॉमन, तो ब्रैकेट में क्या आएगा, इधर से आएगा 18 माइनस टू एक्स। अब देखो यहाँ पे कितना बचा हमारा, ये 2 है और ये 2 है, 4 और ये माइनस और ये एक्स, यानी माइनस का फोर एक्स। तो कितना आ गया, सिंप्लीफाई हो गया, अच्छा स्क्वायर है, 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, 18 माइनस का सिक्स एक्स, ऐसा हमारा d v by d x आ गया। एक ब्रैकेट में इसको बंद कर दो भाई, एक ब्रैकेट में बंद कर दो। अब क्या करो, इसको जीरो करो, d v by d x को कर दो जीरो। भाई यही करते हैं, रूल सेम रहेगा। इतना नोट कर लिया, मैं इसका इसको इरेज कर देता हूं, ये नोट कर लो जल्दी से। अब इसको जीरो करेंगे तो 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर और 18 माइनस सिक्स एक्स, तो एक फैक्टर ये और एक फैक्टर ये है। तो 18 माइनस टू एक्स को अगर आपने जीरो करा तो एक्स के लिए यहां से 9 आएगी, और 18 माइनस सिक्स एक्स को जीरो करा तो एक्स यहां से 3 आएगा। अब जो एक्स इक्वल टू 9 है वो रिजेक्ट हो जाएगा, पता क्यों? अगर एक्स इक्वल टू 9 होगा तो एल कितना आएगा देखना, 18 माइनस टू एक्स है ना हमारा एल, तो अगर आपने एल को 9 ले लिया, मतलब एक्स को 9 ले लिया, तो 18 माइनस 18 कितना आएगा, 0। तो भैया एल अगर 0 हो गया तो वॉल्यूम तो कभी मैक्सिमम आएगा ही नहीं, क्योंकि एल 0 हो गया, तो भैया ये केस रिजेक्ट हो गया, यानी आपको 9 तो लेना ही नहीं है। अब चेक किस पे करना होगा, एक्स इक्वल टू 3 पे, कि इस पे वास्तव में वॉल्यूम हमें मैक्सिमम मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। भाई इस पे तो क्लियर है साफ, देखो जिस पे क्लियर होता है उसको हमें नहीं सोचना है, वो पहले से ही रिजेक्ट हो गया, उसको सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव से कोई मतलब नहीं है। 3 पे पता नहीं है कि है या नहीं है, तो उसके लिए हमें करना पड़ेगा सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव। ठीक है, क्या करना पड़ेगा, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं। तो इसका करना है एक बार और डेरिवेटिव, तो dv by d x अभी हमारे पास लिखा है कितना, 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, 18 माइनस का सिक्स एक्स। चलो करते हैं differentiate, d square v upon d x square, 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, डिफरेंशिएशन किसका करना होगा, 18 माइनस सिक्स एक्स का, फिर 18 माइनस सिक्स एक्स बाहर डिफरेंशिएशन होगा 18 माइनस टू एक्स के होल स्क्वायर का, तो 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, इसका कितना आएगा माइनस सिक्स, फिर 18 माइनस सिक्स एक्स, इसका कितना आएगा एक्स स्क्वायर का पहले टू एक्स होएगा, यानी two times eighteen minus two x, फिर अंदर वाले पार्ट का करोगे तो 18 का जीरो और इसका माइनस टू, तो माइनस का टू। अब पुट कर दो x बराबर थ्री, क्योंकि x की वैल्यू कितनी है, हमें थ्री पे तो चेक करना है, तो 18 माइनस टू इंटू थ्री का स्क्वायर, ये माइनस का सिक्स, एटीन माइनस, अगर x के लिए थ्री रखोगे तो सिक्स इंटू थ्री कितना होगा एटीन, फिर ट्वाइस है एटीन माइनस थ्री टू जा सिक्स इंटू माइनस का टू। अब आप बताओ एटीन माइनस एटीन, जैसे लास्ट क्वेश्चन करें ये सारे जीरो हो जाते हैं, तो ये जीरो हो गया, और ये टू इंटू थ्री सिक्स यानी ट्वेल्व का स्क्वायर आएगा माइनस सिक्स। तो क्या ये देख के साफ पता लग रहा है कि स्क्वायर तो पॉजिटिव होगा और ये नेगेटिव, यानी नेगेटिव आएगा और मैक्सिमा हमारा हो गया। और यही तो प्रूव करना था, वॉल्यूम मैक्सिमम होना चाहिए, हो गया मैक्सिमम, क्योंकि वॉल्यूम का सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव नेगेटिव आ गया यानी मैक्सिमम है। किस पे मैक्सिमम आया, एक्स इक्वल टू थ्री पे, तो हमारा आंसर क्या हो गया थ्री, यानी साइड जो थी स्क्वायर की वो कितनी होनी चाहिए थ्री सेंटीमीटर। बस यही प्रूव करना था, यही फाइंड आउट करना था, तो फाइंड कर लिया कि एक्स बराबर कितना है थ्री के इक्वल है। क्लियर है, साइड ऑफ स्क्वायर कितना हो गया थ्री सेंटीमीटर के इक्वल हो गया। ठीक है, चलो देखो।